नमस्कार, स्वागत क्याब तरीका हमारे योडिक पैनल दिंग दिल्टा महान कभी कुवर नरायन की एक महान कभी था अंती मुचाई का आज हम पाठ करेंगे कितना स्पष्ठ होता आगे बढ़ते जाने का मतलब अगर दसो दिसाएं हमारे सामने होती हमारे चारो और नहीं कितना आसान होता चलते चले जाना यदि केवल हम चलते होते बाकि सब रुका होता मैं अक्सर इस उल जुल दुनिया को दस सीरों से सोचने और बीस हाथों से पाने की कोशिश में अपने लिए बेहद मुश्किल बना लिया है सुरू-शुरू में सब यहीं चाहते हैं कि सब कुछ सुरू से सुरू हो लेकिन अंत तक पहुंचते पहुंचते हिम्मत हार जाते हैं हमें कोई दिल चस्पी नहीं रहती कि वो सब कैसे समापत होता है जो इतनी धूम धाम से सुरू हुआ था हमारे चाहने पर दुरुगम वनो और उचे प्रवतों को जीतते हुए जब तुम अंती मुचाई को भी जीत लोगे जब तुम्हें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बच्चा अब तुम्में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है जब तुम अपने मस्तक पर बर्फ का पहला तुफान झेलोगे और कापोगे नहीं तब तुम पाओगे कि कोई फर्क नहीं सब कुछ जीत लेने में और अंत तक हिमत ना हारने में